Hello my dear friends, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel. अगर आपकी अभी तक विश पूरी नहीं हुई है, बहुत टाइम से आप ट्राई कर रहे हो, तो लौंग से बहुत जल्दी विश पूरी हो जाएगी। इस उपाय को ट्राई करके देखना, बहुत ज़्यादा चमत्कारी उपाय है। रातों रात भी विश पूरी हुई है। लौंग के बारे में कहा जाता है कि वो लाइफ में बहुत सारी पॉजिटिविटी लेके आता है और नेगेटिविटी को दूर करता है। इसीलिए आरती में जब आरती की जाती है तो दिए में, आरती वाले दिए में लौंग डाला जाता है। आप भगवान के आगे दिया जलाएं, किसी भी देवी देवता के आगे, तो कहा जाता है कि उसमें लौंग ज़रूर डालें। क्यों कहा जाता है? अगर कपूर जलाएं आप घर में, डेली कपूर जलाते हैं तो उसमें लौंग भी ज़रूर डालें। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि लौंग में बहुत सारी चमत्कारी शक्तियाँ होती हैं नकारात्मकता को दूर करने के लिए और सकारात्मकता को लेके आने के लिए। तो अगर आपकी विशेज़ पूरी नहीं हो रही हैं, it means कि आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है, आपके घर में बहुत सारी नेगेटिव एनर्जीज़ हैं, आपके आसपास बहुत सारी नेगेटिव एनर्जीज़ हैं जो कि आपकी विश पूरी नहीं होने दे रही। अब लौंग क्या काम करेगा? लौंग उन नेगेटिविटी को दूर करेगा, उन नेगेटिव एनर्जीज़ को दूर करेगा जो कि आपकी विश पूरी होने में रुकावट डाल रही हैं। बहुत ज़्यादा सिंपल है लेकिन बहुत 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 ज़्यादा इफेक्टिव है, माइंड ब्लोइंग रिजल्ट्स हैं इस उपाय के। अब आपने ये करना कैसे है? सबसे पहले ये आपने कल से स्टार्ट करना है, कल फ्राइडे है, कल से ये स्टार्ट करें, ठीक है। मॉर्निंग में आपने क्या करना है, पांच लौंग लेने हैं और अपने मुट्ठी में रखना है, राइट हैंड की मुट्ठी में। जब आप सुबह उठते हैं मंत्र जाप के लिए, ये काम आपने उस टाइम करना है। पांच लौंग रखने हैं अपने राइट हैंड में और मुट्ठी बंद कर लेनी है। फिर मुट्ठी बंद करके अपना राइट हैंड, जिस हाथ में लौंग होंगे वो हाथ आपने अपने दिल के ऊपर रखना है, ठीक है। अपने दिल के ऊपर ऐसे टच कराना है और आंखें बंद करके फिर आपने जैसे भी आप मंत्र जाप डेली करते हो, जौन जौन सा भी करते हो, omkleemkrishnayanamaha करते हो या कोई भी मंत्र आप जाप करते हो या सुनते हो, वो आपने करना है, ठीक है। अगर omkleemkrishnayanamaha करेंगे, बहुत जल्दी इसके रिजल्ट्स हैं, माइंड ब्लोइंग रिजल्ट्स हैं। आपने अपने दिल के ऊपर हाथ रख के, मुट्ठी बंद हाथ होनी चाहिए जिस हाथ में लौंग है, और फिर आपने omkleemkrishnayanamaha जाप करना है एक सौ आठ बार मिनिमम। इससे ज़्यादा भी कर सकते हो पर मिनिमम एक सौ आठ बार तो करना ही है, ठीक है। और अपनी विश को विजुलाइज़ करना है, या फिर अगर सिर्फ नेगेटिविटी को दूर करने के लिए कर रहे हो तो आपने ये फील करना है कि लाइफ से सारी नेगेटिविटी दूर हो गई है, पॉजिटिविटी आ रही है, खुशियाँ आ रही हैं, सुख समृद्धि आ रही है, जो भी चाहते हो वो आप विजुलाइज़ कर सकते हो, वो चीज़ आप इमेजिन कर सकते हो, जो भी आपकी विश है। जैस, जैसे भी आप प्रार्थना करते हो, भगवान से पूजा करते हो, भगवान का ध्यान करते हो, उनसे क्षमा मांगते हो, उनको धन्यवाद बोलते हो, जैसी भी जो भी उन्होंने लाइफ दी है उस चीज़ के लिए धन्यवाद भी करना चाहिए उनको, ठीक है।
अब आपने क्या करना है, जब आप 108 बार कर लोगे, बिल्कुल सच्चे मन से करना, बिल्कुल विश्वास के साथ करना, उसके बाद वो लौंग आपने जला देने हैं, ठीक है। अब आप ये भी कर सकते हो कि साथ में कपूर भी रख के जला सकते हो या सिर्फ वो लौंग ही जला दो, कोई इसमें प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। चाहो तो आप एक कपूर भी रख सकते हो जलाते टाइम, हाथ में नहीं रखना कपूर, हाथ में सिर्फ पाँच लौंग रखने हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा सिंपल है। जब आप बर्न करोगे, जलाओगे, किसी कटोरी में जला सकते हो, किसी भी बर्तन में जला सकते हो, ठीक है। जब आप जलाओगे तो आपने उसको घर से बाहर रख देना है, ठीक है। इससे ये होगा, उसकी जो एनर्जीज़ हैं, उसकी जो एनर्जीज़ है, जो भी आपके आसपास की नेगेटिव एनर्जीज़ है, वो लौंग सब दूर कर देगा, सारी नकारात्मकता दूर कर देगा। जब जला लोगे, थोड़ा सा धुआं घर में भी होगा, ठीक है। उसके बाद आप उसको मेन गेट के पास रख देना, ताकि मेन गेट से भी सारी नेगेटिविटी दूर हो जाए जो आपके घर में एंटर करता है, जहाँ से नेगेटिविटी एंटर करती है। मेन गेट पे बहुत सारी नेगेटिव एनर्जीज़ होती हैं जो कि इंसान को आगे नहीं बढ़ने देती, पूरी फैमिली को आगे नहीं बढ़ने देती। घर में बीमारियाँ आती हैं, बहुत सारी चीज़ें आती हैं। तो जब आप मेन डोर पे रख दोगे जलते हुए लौंग को, तो मेन डोर से भी सारी नेगेटिविटी दूर हो जाएगी, ठीक है। बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है ये। आपने फ्राइडे से स्टार्ट करना है और आप डेली करो, कम से कम इसको आपने ग्यारह दिन डेली करना है। ग्यारह दिन डेली करने के बाद आप रिजल्ट्स देखना, पहले ही रिजल्ट्स मिल जाएंगे, बट अगर maximum to maximum eleven days में आपको रिजल्ट्स मिलने लग जाएंगे, एनर्जीज पॉजिटिव होनी स्टार्ट हो जाएंगी, घर में सुख समृद्धि आने लग जाएगी, आपको हैप्पीनेस फील होने लग जाएगी, लाइफ में बहुत मिरेकुलस चेंजेस आपको फील होने लग जाएंगे। जैसे लाइफ में बहुत सारी पॉजिटिविटी आ गई है, बहुत सारी चीज़ें आ गई हैं, जो भी आपको लगता था कि विश नहीं पूरी हो सकती, वो भी विश पूरी होती हुई आपको नज़र आने लग जाएगी। भगवान की ब्लेसिंग्स मिल रही हैं, ऐसा आपको फील आने लग जाएगा। जब भगवान का आशीर्वाद मिलता है तो हमें संकेत मिलते हैं, हमें खुशी खुशी फील होती है, अंदर से मन बहुत खुश रहता है, सारी चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं, लाइफ बहुत इजी लगती है, बहुत खुश लगती है, बहुत आसान लगती है, कोई भी टेंशन नहीं होती, ऐसे लगता ही नहीं कोई स्ट्रगल है। तो ये संकेत आपको मिलने लग जाएंगे, मतलब भगवान की आपको ब्लेसिंग्स मिलनी स्टार्ट हो गई हैं, भगवान श्री कृष्ण ने सुन ली है। इसलिए मैंने आपको बोला कम से कम ग्यारह दिन ये रिपीट करना, डेली ग्यारह दिन करना, एक भी दिन मिस नहीं करना, ठीक है। ताकि अगर आपकी एनर्जीज थोड़ा देर से पॉजिटिव हो रही हैं, लेकिन होंगी ज़रूर, बीच में छोड़ दोगे तो फिर वो कहानी फिर ज़ीरो पे आ जाती है। तो एनर्जीज पॉजिटिव ज़रूर होंगी, डेफिनेटली होंगी, कोई भी दुनिया की ताकत नहीं रोक सकती, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। करके देखिए, फिर देखिए कितने आपको बेनिफिट्स मिलते हैं, कितने चमत्कारी फल मिलते हैं आपको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर।